हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, बहुत सारे लोग comment करते हैं कि अगर हम IDFC First Bank में एक लाख रुपए का FD करते हैं तो IDFC First Bank हमें मैच्योरिटी पर कितना अमाउंट देगा, यानी कि कितने रुपए का ब्याज देगा। सो, ऐसे बहुत सारे लोगों के comment आए मेरे पास, तो सोचा इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाना चाहिए। अगर आपका भी कोई comment है तो आप comment करिएगा, हम आने वाले वीडियो में उसे कवर करने की कोशिश करेंगे और उसके आधार पर एक वीडियो बनाने की कोशिश किया करेंगे। तो आज हम आपको बिल्कुल लाइव दिखाएंगे कि अगर आप IDFC First Bank में एक लाख रुपए का FD करते हैं तो IDFC First Bank आपको एक महीने में कितना ब्याज देगा, छह महीने में कितना ब्याज देगा और एक साल में आपको कितना ब्याज देगा और पांच साल में कितना ब्याज देगा। तो कंप्लीट हम समझेंगे बिल्कुल लाइव प्रोसेस को। आप जानते हैं कि IDFC First Bank आप लोगों को मंथली ब्याज देता है। ये एक पैसा पहला बैंक है जो आपको हर महीने ब्याज भी देता है आपके सेविंग अकाउंट पर, और इसी के साथ यहां पर आपको जो ब्याज मिलता है FD पर वो अदर बैंक की तुलना में काफी अच्छा मिल जाता है, यानी कि काफी हाई इंटरेस्ट रेट देने वाला बैंक है। बहुत सारे लोग अधिक इंटरेस्ट की वजह से ही इस बैंक में अकाउंट को ओपन कराते हैं और वो अपने सेविंग खाते पर रखे पैसे पर FD करके अच्छा खासा इंटरेस्ट प्राप्त करना चाहते हैं। तो आज की इस वीडियो में समझते हैं हम कि एक लाख रुपए का अगर हम FD करते हैं IDFC First Bank में तो बैंक हमारे लिए इस पर कितना ब्याज देगा। ये सारा प्रोसेस मैं आपको समझाऊंगा मोबाइल की स्क्रीन पर बिल्कुल लाइव, तो आप वीडियो में बने रहेगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको इसी प्रकार की बैंक से जुड़ी जानकारी समय समय पर मिलती रहती है। तो गाइस, IDFC First Bank में FD का इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के लिए हमने IDFC First Bank के कैलकुलेटर को ओपन कर लिया है। आप लोगों के लिए लिंक दे देंगे या फिर डायरेक्ट सर्च करेंगे आप IDFC First Bank FD calculator, तो ये वेबसाइट आपके सामने खुल के आ जाएगी नंबर एक पर ही। अब यहाँ पर आप लोगों को सब कुछ सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए हाईएस्ट जो इंटरेस्ट रेट है इसका वो 7.5% तक का है, लेकिन ये आपके टाइम के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप FD कितने समय के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है अकाउंट का टाइप, कि आप रेगुलर हैं या फिर सीनियर सिटीजन है, तो आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा अमाउंट, कितने की आप FD करना चाहते हो, तो आप इस लाइन को सिलेक्ट कर, कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर डायरेक्ट नीचे ऑप्शन मिल रहा है तो आप इसको यहाँ पर एक लाख रुपए डाल दीजिएगा। तो मैं एक लाख रुपए डाल दूंगा यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर एक लाख कर दिया है। अब ये टाइम पूछ रहा है आपसे, तो इस कॉलम में आपको एक कर देना है, यानी कि एक साल के लिए हम कर रहे हैं। इसके बाद जो डे है इसमें आपको रहने देना जीरो, ठीक है, तो आप जीरो कर दीजिएगा। इसके बाद नीचे इसका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। ऊपर आपको इसका इंटरेस्ट दिखेगा कि अगर एक साल के लिए हम FD करते हैं एक लाख रुपए की IDFC First Bank में, तो यहाँ पर जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो मिलेगा 6.5% का, ठीक है जी। और यहाँ पर आपको इसका रिजल्ट मिल रहा होगा। अब जिस दिन यहाँ पर आपकी जो FD मैच्योर होगी उस दिन का यहाँ पर आपको डेट दिखेगा 15 अगस्त 2024 को हमारी FD मैच्योर होगी। आज 15 अगस्त 2023 है। आज का दिन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप सभी को 15 अगस्त की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
नीचे आपको मैच्योरिटी की वैल्यू दिखाई देगी, यानी कि जब आप ये एफडी मैच्योर होगी तो कितना अमाउंट आपको मिलेगा। तो अगर आप IDFC First Bank में एक लाख रुपए को एफडी को एक साल के लिए करते हैं तो यहाँ पर आपको अभी के इंटरेस्ट के हिसाब से एक लाख छः हज़ार छः सौ सड़सठ रुपये वापस मिल जाएगा। नीचे आप लोगों को यहाँ पर इंटरेस्ट भी आपका दिखाई देगा, कितना इंटरेस्ट का अमाउंट आपका बनेगा। तो छः हज़ार छः सौ सड़सठ रुपये आपका यहाँ पर बनने वाला है एक साल में एक लाख रुपए की एफडी करने पर IDFC First Bank में। अगर आपको लगता है कि इसी एफडी को मैं दो साल के लिए कर दूंगा तो मैं से हम यहाँ पर अगर एक की जगह दो ईयर कर देते हैं इसको, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो इंटरेस्ट यहाँ पर बनेगा वो बनेगा सेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट का। और यहाँ पर हमारे लिए जो मैच्योरिटी पर अमाउंट यहाँ पर मिलेगा वो मिलने वाला है एक लाख पंद्रह हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये का, यानी कि पंद्रह हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये हमारे लिए ब्याज का मिल जाएगा दो साल में एक लाख रुपए की एफडी करने पर IDFC First Bank में। अब हम पाँच साल की एफडी को और देख लेते हैं कि अगर कोई व्यक्ति पाँच साल के लिए एफडी करना चाहता है तो उसके लिए कितना यहाँ पर ब्याज मिलने वाला है। तो बस हम यहाँ पर बाकी सब अमाउंट सेम रहने देंगे, आपको बस ईयर वाले कॉलम में पाँच कर देना है, यानी पाँच साल के लिए हम एफडी कर रहे हैं। नीचे ऑटोमेटिक देखिए आपके सब कुछ अमाउंट आपको दिखाई देगा, एक लाख इकतालीस हजार चार सौ नवासी रुपये आपको मैच्योरिटी पर मिलेगा। डेट भी आपको दिखाई देगी कब ये आपकी एफडी मैच्योर होगी। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नीचे आपका टोटल इंटरेस्ट दिखेगा आपको अमाउंट में इकतालीस हजार चार सौ नवासी रुपये का ब्याज आपको IDFC First Bank दे देगा एक लाख रुपए की एफडी करने पर फाइव ईयर में। अब हम बात कर लेते हैं मंथ की कि अगर कोई व्यक्ति IDFC First Bank में एक महीने के लिए एफडी करना चाहता है तो वो भी कर सकते हैं। आप दिन में भी एफडी कर सकते हैं, सात दिन के लिए, दो हफ्ते के लिए, तो हम वो भी बताएंगे आपको। अगर आप अपनी एफडी को IDFC First Bank में एक महीने के लिए करते हैं तो कितना ब्याज मिलेगा, तो यहाँ पर आप लोगों को एक महीने मैंने डाल दिया है। लेकिन अगर आप अपनी एफडी को एक महीने के लिए करते हैं तो यहाँ पर आपको ब्याज मिलेगा फोर परसेंट के हिसाब से। तो अगर आप एक लाख रुपए की एफडी IDFC First Bank में एक महीने के लिए करते हैं तो यहाँ पर आपके लिए बैंक तीन सौ बीस रुपए का ब्याज दे देगा एक महीने में। वहीं अगर आप एक लाख रुपए की एफडी को तीन महीने के लिए करते हैं तो IDFC First Bank आपको 4.5 परसेंट का ब्याज देगा। तो यहाँ पर आपके लिए एक हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये का टोटल ब्याज देखने को मिल जाएगा तीन महीने के एफडी करने पर। और अगर आप अपनी एफडी IDFC First Bank में छह महीने के लिए करते हैं तो बैंक आपके लिए फाइव परसेंट के हिसाब से ब्याज देगा, जिसमें टोटल छह महीने में एक लाख रुपए पर आपको दो हज़ार पाँच सौ रुपये का ब्याज देखने को मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं दिन की कि अगर कोई व्यक्ति दिन के हिसाब से एफडी करना चाहता है तो IDFC First Bank में आप अपनी एफडी को दिन के हिसाब से भी कर सकते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति एक लाख रुपए की एफडी को सात दिन के लिए करता है IDFC First Bank में, तो यहाँ पर उसके लिए 3.5 परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट देखने को मिल जाएगा। तो एक लाख रुपए पर आप लोगों को सात दिन में यहाँ पर सिक्सटी यानी सड़सठ रुपए का ब्याज देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर आप एक लाख रुपए की एफडी को पंद्रह दिन के लिए करते हैं तो आपको 3.5 परसेंट के हिसाब से ही ब्याज मिलेगा और यहाँ पर आपको एक सौ रुपए का ब्याज देखने को मिल जाएगा। तो आई होप कि मैंने आप सभी लोगों के लिए सारी सारी जानकारी दे दी होगी कि आप एक साल की एफडी करते हैं तो कितना ब्याज मिलेगा, पांच साल में कितना मिलेगा, महीने में करते हैं तो महीने में कैसे आपको ब्याज मिलेगा, दिन में करते हैं दिन में आपको कितना कैसे ब्याज मिलेगा। लेकिन अगर आप IDFC First Bank में FD करना चाहते हो तो इसके लिए आपके पास अकाउंट होना चाहिए। लेकिन IDFC First Bank में आपको जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं मिलता है। इस बैंक में अगर आप अकाउंट को ओपन करते हैं तो आपको पच्चीस हजार रुपए, दस हजार रुपए मिनिमम एवरेज बैलेंस रखना पड़ेगा मंथली एवरेज बैलेंस के हिसाब से। लेकिन अगर आपको इतना ही ब्याज चाहिए और इसी प्रकार की सर्विस चाहिए और कोई जीरो बैलेंस अकाउंट खोलना चाहते हो तो इसका लिंक मिलेगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप कोटक महिंद्रा बैंक का एट वन वन अकाउंट या फिर ए स्मॉल फाइनेंस बैंक का जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हो। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।